डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। बच्चों, एक बार एक छोटा बच्चा संध्या के समय बॉल खेल रहा था। खेलने के दौरान उसका बॉल लताओं में कहीं फंस जाता है, तो अपनी माँ से बॉल निकालने के लिए जिद करने लगता है। तो उसकी माँ कहती है, बेटा अब शाम हो गया है, पेड़ सो रहे हैं, मैं सुबह में तुम्हें बॉल निकाल दूंगी। तो वह छोटा बच्चा कोई और नहीं था, वो जगदीश चंद्र बसु ही थे। अपनी माँ की बातों से प्रेरित होकर वे एक महान वैज्ञानिक बन जाते हैं। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में उन्हीं के बारे में दिया हुआ है। ये क्लास थ्री का हिंदी बुक है और चैप्टर ट्वेंटी है। जगदीश चंद्र बसु इस चैप्टर का नाम है, उन्हीं के नाम से दिया हुआ है। तो हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं इस चैप्टर में क्या दिया हुआ है। प्राचीन भारत में विज्ञान का विकास हुआ था। ध्यानी ज्ञानी भी विज्ञान की सच्चाई तक पहुंच गए थे, इसलिए पुराने लोग पेड़ पौधों को काटने से मना करते हैं। पेड़ पौधों को जल से सींचने की बात करते हैं। बाग बगीचा लगाना पुण्य समझा जाता है। केवल किसान ही पेड़ पौधों की सेवा नहीं करते थे, ऋषि मुनि और आचार्य शिक्षक भी पेड़ पौधों की सेवा करते थे। विद्यापीठ के विद्यार्थियों को भी पेड़ पौधों की सेवा करनी पड़ती थी। अब पेड़ पौधों के बारे में बहुत पहले से ही लोग जानते थे कि उसमें जीवन होता है, उसमें भी जान होता है, इसीलिए लोग पेड़ों को काटने से मना किया करते थे। उसमें जल देना, जल से सींचना लोग पुण्य समझते थे। किसान तो पेड़ पौधे लगाते ही हैं, लेकिन पुराने ज़माने में जो ऋषि हुआ करते थे वे भी खेती का काम किया करते थे। बाकी समय में तो वे भगवान का ध्यान लगाते ही थे, लेकिन अपना जीविका चलाने के लिए वे स्वयं ही मेहनत किया करते थे। खेतों में काम किया करते थे, जंगलों से लकड़ी लाया करते थे, कंदमूल जमा किया करते थे। गुरुकुल में जो विद्यार्थी आचार्य जी के पास अध्ययन करने के लिए जाया करते थे, तो वे भी आचार्य जी के साथ साथ खेतों में काम किया करते थे, जंगलों से लकड़ियाँ लाना, इस तरह की जो जीविका चलाने का जो भी कार्य था वे भी वहाँ पे किया करते थे। भारत के ऋषि मुनियों ने अपने ज्ञान से बताया था कि सभी जीव जंतु और पेड़ पौधों में जान होती है, अतः सबको प्यार करना चाहिए। यह विचार सब में बैठ गया था, इसलिए हम पेड़ पौधों के मूल में जल देकर पुण्य करते रहे हैं। जैसा कि यहाँ पे बतलाया जा रहा है कि ऋषि मुनि पहले ही हम लोगों को बता चुके थे, वे अपने ज्ञान से ये जानते थे और हमें बताए थे कि सभी जीव जंतु पेड़ पौधे में जान होती है, इसीलिए हमें उसका ख्याल रखना चाहिए, उससे प्यार करना चाहिए। तो यह विचार बहुत पहले से ही हमारे मन मस्तिष्क में बैठ गया था। इसीलिए बहुत सारे लोग सुबह सुबह जब स्नान किया करते हैं तो पौधों में जल देकर पुण्य प्राप्त करते हैं। आज विज्ञान ने प्रयोग से सिद्ध कर दिया है कि पेड़ पौधों में जान होती है। भारत के ही एक वैज्ञानिक श्री जगदीश चंद्र बसु ने अपने प्रयोग से सिद्ध कर दिया है। इसलिए सारे संसार में वैज्ञानिक, तो हमारे देश के एक महान वैज्ञानिक हैं श्री जगदीश चंद्र बसु, वे वैज्ञानिक दृष्टि से ये सिद्ध कर दिए हैं कि पेड़ पौधों में जान होती है। पहले तो हम लोगों को ऋषि मुनि बतला ही चुके हैं, लेकिन इसी बात को वैज्ञानिक तरीके से प्रूफ किए श्री जगदीश चंद्र बसु ने।
बसु का नाम हो गया तो वैज्ञानिक बन गए, चंद्र जगदीश चंद्र बसु के नाम से प्रसिद्ध हो गए। उनके कारण भारत का सिर भी ऊंचा हुआ। उन्होंने बता दिया कि भारत का वैज्ञानिक भी ऊंचे प्रयोग कर सकते हैं। कई बार विदेशी वैज्ञानिक ऐसा समझते हैं कि भारतीय वैज्ञानिक उन लोगों की तरह ऊंचे आविष्कार या खोज नहीं कर सकते, लेकिन जगदीश चंद्र बसु ने पेड़ पौधों के बारे में जो आविष्कार किया, जो पता लगाया, उससे यह सिद्ध कर दिया कि किसी भी मामले में भारतीय वैज्ञानिक उनसे कम नहीं है। विश्व में उनकी वैज्ञानिक खोज सभी को मानना पड़ेगा, ऐसा ही हुआ। हर्ष का विषय है कि जब भारत पराधीन था उस समय बसु ने ऐसा कर दिखाया। उस समय हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम था। उस समय की बात है कि जगदीश चंद्र बसु ने इस प्रकार के आविष्कार करके दिखाए। जगदीश चंद्र बसु बंगाल के निवासी थे। उनका जन्म ढाका के पास सन अठारह सौ अंठावन ईस्वी में हुआ था। दुख की बात है कि उनका जन्म स्थान पाकिस्तान में चला गया, अब वह बांग्लादेश में है। हम अपने देश का बंटवारा रोक नहीं सके। जगदीश चंद्र बसु जिस समय उनका जन्म हुआ था उस समय वह जगह हिंदुस्तान के अंदर ही आता था, लेकिन आज के समय में वह ढाका के पास चला गया है जो कि बांग्लादेश में आज के समय में है। तो यहाँ पे पाकिस्तान लिखा हुआ है। तो सबसे पहले जब वह हिंदुस्तान से कटकर अलग हुआ था बांग्लादेश, तो उसका नाम पूर्वी पाकिस्तान था, बाद में बांग्लादेश रखा गया, इसीलिए यहाँ पे पाकिस्तान लिखा गया है। श्री बसु के पिता श्री भगवान चंद्र बसु सरकारी अधिकारी थे। उन्होंने बचपन से जगदीश चंद्र की शिक्षा की अच्छी व्यवस्था की। उनके पिता का नाम यहाँ पे भगवान चंद्र बसु दिया हुआ है, तो इसको आप लोगों को याद रखना है, समय समय पे ये सब पूछा जाता है। बचपन से ही जगदीश चंद्र की रुचि विज्ञान की ओर थी। वे परिश्रम से पढ़ते थे। कलकत्ता से बी ए किया, तब वे पिता की अनुमति से इंग्लैंड गए। और वे बचपन से ही अच्छे से पढ़ाई करते थे, मन लगाकर पढ़ाई करते थे और विज्ञान में उनकी इंटरेस्ट सब्जेक्ट था, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट था वो विज्ञान, और उसमें वो ज़्यादा रुचि रखते थे और काफ़ी मेहनत से पढ़ा करते थे। कलकत्ता से वे ग्रेजुएशन कर लिए और फिर अपने पिता से आज्ञा लेकर वे इंग्लैंड चले गए उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए। वे लंदन विश्वविद्यालय से बी एस सी की परीक्षा में सफल हुए, परंतु अंग्रेज गुलाम भारतीयों को आदर नहीं देते थे, उन्हें उत्साह नहीं देते थे। लेकिन श्री बसु ने अपनी मेहनत से खोज का महल खड़ा कर दिया। उस समय हमारे देश की स्थिति अच्छी नहीं थी। हमारे देश में जो भी ब्रिलियंट स्टूडेंट हुआ करते थे उनको कोई भी इनकरेज नहीं किया करता था, उसको आगे बढ़ने में मदद नहीं किया करता था। लेकिन फिर भी जगदीश चंद्र बसु किसी भी तरह से हारे नहीं और अपनी खोज करते रहे और एक महान वैज्ञानिक के रूप में उभर कर आए सबके सामने। उन्होंने विद्युत की खोज की, उनके लेख छपे, तब यूरोप के विद्वानों ने उन्हें आदर देना आरंभ किया। भारत माँ अपनी संतान का यश देख फूली नहीं समाई। तो यह भारत के लिए बहुत ही गौरव की बात था। उन्होंने विद्युत की बिजली की खोज की और उनके जब आर्टिकल्स अखबारों में छपने लगे तो बहुत सारे विद्वानों ने अब उनकी मान प्रतिष्ठा करने लगे, उन्हें भी समझने लगे कि नहीं ये भी बहुत बड़े वैज्ञानिक हैं।
इसके बाद जगदीश चंद्र बसु एक वैज्ञानिक के रूप में सबके सामने आए। उन्होंने खोज और मेहनत से एक यंत्र बनाया। इस यंत्र ने बताया कि पेड़ पौधों में भी जान है। पेड़ पौधे रात को सोते हैं, प्रभात में वे हमारे समान उठ जाते हैं, वे भी सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, सूर्य से ऊर्जा पाते हैं, धरती से जड़ द्वारा रस पाते हैं और मानव के समान जीते हैं। तो जगदीश चंद्र बसु ने एक ऐसा मशीन बनाया जिससे इतनी सारी पेड़ों की बहुत सारी बातें पता चलने लगी कि जान तो होता ही है, हमारी तरह वे सोते हैं और दिन में उठते हैं, फिर सांस लेते हैं और हमारी तरह ही भोजन करते हैं। वे सूर्य की ऊर्जा से वे भोजन प्राप्त करते हैं और बिल्कुल मनुष्यों की तरह ही वे जीवन जीते हैं। वे चालीस वर्षों तक वैज्ञानिक खोज करते रहे। उन्होंने बेतार के तार की खोज की। पहले विश्व ने मार्कोनी को इसकी मान्यता दी। तो वे काफ़ी मतलब लंबे समय तक अपनी उम्र जो फोर्टी इयर्स था उस समय तक वो खोज करते रहे और उन्होंने बेतार का तार, सिंपली अगर बेतार का तार बोला जाए तो बच्चों को समझ में नहीं आता है, कई सारे लोग भी नहीं समझ पाते हैं। इसको वायरलेस अगर बोला जाए तो फिर लोग समझते हैं। वायरलेस मतलब बिना तार का ऐसा मशीन जो काम कर सके। जैसे कि आज के ज़माने में मोबाइल है तो मोबाइल में कोई तार लगा नहीं रहता है, फिर भी ये वर्क करता है। तो ये बेतार का तार वही हो गया, वायरलेस हो गया। हालांकि इन्होंने बेतार का तार का खोज किया, लेकिन इनको जो है मान्यता नहीं मिली। इसको मान्यता जो है मार्कोनी को मिल गई। अब खोजकर्ता के रूप में श्री जगदीश चंद्र बसु को मान्यता दे दी है। उनकी साधना से भारत माँ का यश बढ़ा। लेकिन आज भी बतलाया जाता है कि बेतार का तार का खोज जो है सर्वप्रथम जगदीश चंद्र बसु ने ही किया था। तो इस तरह से भारत का यश बढ़ा, इसका मान सम्मान बढ़ा। उनकी सफलता पर हमने घी के दिए जलाए। एक पुराना विश्वास विज्ञान से सिद्ध हुआ, पुराना विश्वास नया बन गया। लोग इस तरह की बातें कहते थे कि पेड़ पौधों में जान होती है, लेकिन इसको कोई प्रूफ नहीं दे सकता था, इसका कोई सबूत नहीं दे सकता था। लेकिन इसको जगदीश चंद्र बसु ने सबको दिखा दिया कि किस तरह से पेड़ हमसे अलग नहीं है, हमारी तरह ही वे जीवन जीते हैं। श्री बसु सन उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में इस संसार को छोड़कर चले गए, परंतु वे अमर हो गए। ऐसे महान लोग यश पाकर अमर हो जाते हैं। तो उनकी मृत्यु जो है उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में हो गया, वे हमारे बीच नहीं रहे, परंतु आज भी वे ऐसे कर्म किए हैं, ऐसे काम किए हैं कि उन्हें हमेशा याद किया जाएगा। वे अमर हो गए हैं और उन्हीं की तरह हम लोगों को उनसे प्रेरणा लेने की आवश्यकता है कि हम उन्हीं की तरह मेहनत करें और अपने जीवन में कुछ ऐसा करें कि हमारा भी नाम इस दुनिया में रह जाए। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। वन नंबर में यहाँ पढ़ें और समझें, जो कि सभी चैप्टर में दिया हुआ है। यहाँ पे हिंदी शब्दार्थ दिया हुआ है, आप लोगों को यहाँ पे क्लियरली दिखाई नहीं पड़ रहा होगा। एक्चुअली ये पिक्चर जो है मेरा एक स्टूडेंट जो है उसने लिया था, इसीलिए यह क्लियर नहीं आ पाया है। और इसमें two number, three number, three number में यहाँ पे संधि विच्छेद करने के लिए कहा जा रहा है, तो मैं आपको आगे बनाकर दिखाऊंगा। और फोर नंबर में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ।
यह है चैप्टर ट्वेंटी का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित शब्द कैसे बने हैं, ये संधि विच्छेद जो बनाने के लिए कहा गया था तो वही है ये, तो इसका संधि विच्छेद कर दिया गया है। विद्यालय है, जगदीश, परीक्षा, पराधीन, व्यवस्था, तो इसका संधि विच्छेद यहाँ पे बना दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। जगदीश चंद्र बसु कौन थे? जगदीश चंद्र बसु भारत के महान वैज्ञानिक थे। पेड़ पौधों के बारे में पुराना विश्वास क्या था? पेड़ पौधों के बारे में ऋषि मुनियों ने बताया कि पेड़ पौधों में जान होती है, इसलिए पेड़ पौधों में जल देना चाहिए। पेड़ में जल देना पुण्य क्यों है? पेड़ हमें ऑक्सीजन देते हैं, वे हमें भोजन प्रदान करते हैं तथा हमारी हर आवश्यकता को पूरा करते हैं, इसलिए पेड़ में जल देना पुण्य माना जाता है। जगदीश चंद्र ने उच्च शिक्षा कहाँ पाई? जगदीश चंद्र ने उच्च शिक्षा इंग्लैंड में पाई। उन्होंने कौन सा आविष्कार किया? उन्होंने बेतार के तार का आविष्कार किया। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।